प्रिय विद्यार्थियों, ये कक्षा नौवीं का गणित प्रश्नावली 2.4 का चौथा सवाल है, गुणनखंड ज्ञात कीजिए। तो पहला है बारह एक्स वर्ग ऋण सात एक्स धन एक। तो जितने भी ये समीकरण हैं एक दो तीन चार, इनको सबसे पहले अपन क्या करेंगे, इनको जमाएंगे ए एक्स वर्ग धन बी एक्स धन सी बराबर शून्य के रूप में। जब जम जाएगा तब ए और सी का गुणा करेंगे, ए और सी का गुणा करेंगे और ये देखेंगे ए और सी का गुणा जो भी आ गया, मान लो ये डी आया तो डी को ऐसे दो गुणनखंडों में जोड़ेंगे, अलग अलग करेंगे, दो गुणनखंड करेंगे कि जिनका जोड़ या घटाव जो है वो क्या रहे, बी रहे। कैसे करेंगे देखते हैं, पहले इस रूप में जमाते हैं। तो ये लिखा है इसको मैंने बारह एक्स वर्ग, तो ये हो गया ए एक्स वर्ग धन बी एक्स, पर यह ऋण सात है तो ऋण सात एक्स। देखो ए एक्स वर्ग धन बी एक्स और धन सी मतलब एक, तो ये अब जम गया अपना ए एक्स वर्ग धन बी एक्स धन सी बराबर जीरो। अब ये बारह और एक का गुणा करें तो कितना होगा, बारह एकम बारह। अब बारह के गुणनखंड ऐसे करना है कि जिनका जोड़ या घटाव ऋण सात आ जाए। तो बारह के गुणनखंड कैसे करेंगे, देखो ये है बारह एकम बारह, बारह के गुणनखंड अपन कैसे करें, ऋण चार करें और ऋण तीन करें। तो ये क्या हो गया, चार तिरी बारह होंगे और ऋण ऋण क्या होगा, धन होगा, तो धन के बारह हो जाएंगे और अपनों को भी यहाँ बारह एकम बारह धन के मिल रहे हैं। पर इनका यदि जोड़ करेंगे तो क्या होगा, देखो दोनों ऋण के हैं जुड़ जाएंगे, तो चार और तीन क्या होंगे, सात, और वो भी किसके, ऋण के, तो यहाँ ऋण सात दिया हुआ है, इसका मतलब ऋण सात के दो टुकड़े होंगे, ऋण चार और ऋण तीन। ये लिखा मैंने बारह एक्स वर्ग। अब ये ऋण सात एक्स है तो एक बार लिखाएगा ऋण चार एक्स और दूसरी बार लिखाएगा ऋण तीन एक्स, और धन क्या हो गया, ये एक हो गया। अब देखो ये दो भाग हो गए इसके, अब इनको अलग अलग करते हैं दो भाग को, इन दोनों में से क्या कमाना आ जाएगा, देखो बारह है यहाँ पर, यहाँ चार है, तो ये होता है बारह चार तिरी बारह और ये चार एकम चार, तो यहाँ से चार का मान आ गया। ये बटे नहीं है, अंडरलाइन करी मैंने, चार का मान आ गया। यहाँ एक्स वर्ग है और यहाँ एक्स है तो एक्स का मान आ जाएगा। तब देखो क्या बचेगा, इसको बटे मत मानना, चार एक्स हो गया, तो ये बारह में चार का भाग दिया तीन, चार तिरी बारह, और एक्स वर्ग में से एक्स निकल गया तो एक्स ऋण चार एक्स, ये ऋण कर दिया, चार एक्स तो पूरा बाहर आ गया तो अंदर बचा एक। अब यहाँ से केवल ऋण का मान ले, तो ऋण कॉमन लेंगे तो ये आ जाएगा तीन एक्स, पर ऋण कॉमन लिया तो ये धन है तो ये हो जाएगा ऋण और एक का एक, पर यहाँ ऋण एक आएगा, ऋण एक। तब देखो क्या हुआ, तीन एक्स ऋण एक यहाँ पर भी है, तीन एक्स ऋण यहाँ पर भी है, तो ये तीन एक्स ऋण एक यहाँ से कॉमन आ गया और अंदर क्या बचा, चार एक्स ऋण एक, चार एक्स ऋण एक। तो ये गुणनखंड हो गए तीन एक्स ऋण एक और चार एक्स ऋण एक। उसी प्रकार दूसरा सवाल करें। दूसरे में देखो ये है, अब इसको ए एक्स वर्ग धन बी एक्स धन सी जैसे दिख रहा है पूरा पूरा, ये ए है, ये बी है और ये सी है। तो यहाँ दो और तीन का गुणा करा छः। अब छः के गुणनखंड ऐसे करना है जिनका जोड़ या घटाव सात आए, तो ये होगा छः गुणित एक, तो छः एकम छः और छः एकम छः तो हो गया दो तिया छः के गुणनखंड, और छः और एक कितने होते हैं सात, तो सात के यहाँ दो टुकड़े करेंगे, छः और एक, तो ये हो जाएगा छः धन एक। इसको लिखा मैंने दो एक्स वर्ग धन छः एक्स धन एक एक्स धन तीन। अब ये दो, एक जोड़ा ये है और एक जोड़ा ये है, तो इस जोड़े से कॉमन लें, क्या कॉमन लेंगे देखो, दो और छः तो दो कॉमन ले सकते हैं, एक्स वर्ग और एक्स तो एक्स कॉमन ले सकते हैं, तो यहाँ से बचेगा दो तो निकल गया, एक्स वर्ग में से एक्स निकल गया तो एक्स बचा धन। अब ये एक्स बाहर आ गया, अब छः में से दो बाहर आ गया है, तो दो छः में दो का भाग दो कितनी बार गया, तीन बार गया, तो तीन बचेगा अंदर धन, यहाँ से एक कॉमन आएगा तो यहाँ से आया एक्स और ये हो जाएगा तीन। एक कॉमन किसी से भी ले सकते हैं, तो क्यों गुणा करेंगे तो क्या वही वही आएगा, तीन एकम तीन और एक से गुणा एक से करा तो एक एक्स। अब यहाँ पर एक से धन तीन और एक से धन तीन दोनों जगह हैं, तो यहाँ पर क्या होगा, एक से धन तीन कॉमन आ गया दोनों से, और अंदर क्या बचेगा, अंदर बचेगा दो एक्स धन यहाँ से बचा एक, ये इसके गुणनखंड हो गए। यहाँ पर देखो ये छः है और ये ऋण छः है, यहाँ पर धन सी के रूप में अगर करेंगे तो धन क्या होगा, धन करेंगे तो ऋण छः यहाँ अंदर आएगा, तो छः का छः में गुणा करा मतलब ऋण छः में गुणा करा तो कितना आया, ऋण छत्तीस। अब ऋण छत्तीस के ऐसे गुणनखंड करें कि जिनका जोड़ कितना आ जाए, पाँच आ जाए। तो यहाँ लिखा मैंने नौ गुणित ऋण चार, छत्तीस, ऋण छत्तीस के, तो नौ चौक छत्तीस हो गए और ऋण पर जब इनको जोड़ेंगे तो क्या होगा, यहाँ धन करेंगे तो धन ऋण ऋण हो जाएगा, तो नौ ऋण चार और नौ में से चार गए तो क्या बचेंगे, पाँच। तो यहाँ पाँच को कितना कैसे लिखेंगे, नौ ऋण चार के रूप में। तो हल करते हैं इसको, छः एक्स वर्ग धन पाँच एक्स को लिखा धन नौ एक्स ऋण चार एक्स, ऋण छः। अब ये दो भाग आ गए, छः एक्स वर्ग धन नौ एक्स और ऋण चार एक्स ऋण छः। अब देखो कॉमन निकालें क्या आता है। छः और नौ में तीन का भाग चले जाता है तो तीन बाहर आ गया। एक्स वर्ग और एक्स में से एक्स निकाल सकते हैं, ये हो गया। इसमें से एक्स निकल गया तो एक्स बचेगा और छः में तीन का भाग लगे तो दो बार, तो दो और एक्स धन नौ में तीन का भाग दिया तो तीन और एक से निकल गया है दो एक्स धन तीन। अब यहाँ पर दोनों जगह ऋण है तो ऋण कॉमन ले लिया। चार और छः में दोनों में दो का भाग जा रहा है, दो दोनों चार और दो तिया छः, तो दो कॉमन लिया और अंदर क्या बचा, चार में दो का भाग दिया तो दो एक्स और ऋण कॉमन ने ले चुके हैं, यहाँ आ जाएगा अंदर धन, छः में दो का भाग दिया तो तीन। ये भाग इसलिए देना है ताकि गुणा करने में वो आ जाए। देखो दो तिया छः और दो दूनों चार। अब यहाँ पर दो एक्स धन तीन और दो एक्स धन तीन दोनों जगह है, तो दो एक्स धन तीन कॉमन आ गया, उभयनिष्ठ आ गया। अंदर क्या बचा, तीन एक्स ऋण दो, ये हो गया तीन एक्स ऋण दो। चौथे में देखें ये गुणनखंड हो गए इसके, ये तीन है और ये ऋण चार है, तो तीन का गुणा ऋण चार से करा तो कितना आया, ऋण बारह आया। अब ऋण बारह का ऐसे गुणनखंड करना है जिनका जोड़ या घटाव क्या आ जाए। देखो यहाँ कुछ नहीं गुणा लिखा है, मतलब एक लिखा है तो ऋण एक आ जाए। तो इसको इसी प्रकार देखो यहीं कहीं हो जाता है, तीन धन ऋण चार, वही के वही गुणनखंड। तो ऋण चार धन तीन है या तीन धन ऋण चार, तो बड़े अंक में से छोटा अंक जाएगा तो एक बचेगा, चार में से तीन गए एक, और बड़े अंक का चिन्ह ऋण एक, तो ये ऋण एक आ गया। तो ऋण एक को कैसे लिखेंगे अपन, तीन धन ऋण चार या ऋण चार धन तीन, लिख के देखें, तीन एक्स वर्ग धन तीन एक्स ऋण चार एक्स ऋण चार, तो ये हो गया अपना। इन दोनों में से तीन कॉमन आ गया और एक्स कॉमन आ गया, तो यहाँ से तीन निकल गया, इसमें से एक्स निकल गया तो एक्स बचा, धन तीन एक्स पूरा बाहर आ गया तो ये एक बचा। यहाँ पर ऋण आ जाएगा और दोनों जगह चार है तो चार आ जाएगा, और अंदर क्या बचेगा एक्स, और ऋण निकल गया है तो अंदर बचेगा धन का धन बचेगा, और चार निकल गया तो एक बचेगा। अब दोनों जगह एक्स धन एक यहाँ पर भी है, एक्स धन एक यहाँ पर भी है, तो ये एक्स धन एक बाहर आ गया और अंदर आ जाएगा तीन एक्स ऋण चार, ये हो गया तीन एक्स ऋण चार। तो ये ऐसे दो दो गुणनखंड प्रत्येक के आ गए। इस वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद।